मेरा। तेरा डोल कुएँ में लटके से तेरी पोरी पोरी मटके से तेरा झिलमिल कर हो शरीर परे सिन उरे सिन हो लेने। वो गाना था बहुत ऑल इंडिया ऑल वर्ल्ड गाना चला वो। हरियाणा का नाम पूरे भारत में रोशन किया उस गाने ने। राममेहर महला जी ने लिखा था और मैंने गाया था, संजय शर्मा जी ने उसका म्यूजिक तैयार किया था।
क्या है आप बताइए गायकी।
हम्म, लाल लाल कुर्ती में गोरा सा बदन, गोरा सा बदन, पैरा में पाजे बाकी होई छन छन, देख कन देख कन लुट गए हम, देख कन देख कन लुट गए हम, छोरियाँ के चक्करा में फंस गए हम। ये था song.
नमस्कार, मैं राजीव बंसल, आप देख रहे हैं HANSI KI AWAJ। आए हैं तो काटेंगे एक रात तुम्हारी बस्ती में, तुम चाहोगे तो कर लेंगे दो बात तुम्हारी बस्ती में। मेरे सूने मन के आँगन में तुम एक घटा बन जाओ तो कर देंगे गीतों की बरसात तुम्हारी बस्ती में। दोस्तों, मीडिया के माध्यम से हम आपको ऐसे नामचीन कलाकारों से मिलवाते रहते हैं। वंश हमारे बीच एक ऐसी नामचीन हस्ती, जिसे मैं कहूँ कि हरियाणवी कलाकार, गायक कलाकार बैठे हैं, श्री कृष्ण चौहान जी। मैं आपको अदब से नमस्कार करता हूँ, हमारे चैनल पे आए, आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ, स्वागत करता हूँ चौहान साहब।
Thank you sir, thank you, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
सर, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि गायन शैली में आपका कैसे पदार्पण हुआ और किन-किन गानों के मुखड़ों से आपको दुनिया ने सर आंखों पे बिठाया।
सबसे पहले तो आपके चैनल के माध्यम से मेरे सभी श्रोताओं को नमस्कार करता हूँ। मैं हरियाणा को काफ़ी साल से पहले सुनता आ रहा हूँ, बचपन से ही मेरा शौक़ था गायकी का। तो बचपन में स्कूल टाइम में ही मेरे को <clears throat> बड़ा शौक़ लग गया था गाने का। हमारे मास्टर जी गाते थे, फिर धीरे-धीरे मेरे पापा फौजी थे, वो एक रेडियो लेके आए थे मेरे लिए। उस टाइम पे गाने आते थे हरियाणवी फ़िल्मों के। बाल सिंह बहलारा जी बहुत अच्छे हरियाणवी सिंगर रहे, और किशोर कुमार <clears throat> जो मेरे फेवरेट सिंगर हैं हिंदी सिनेमा के।
उनकी तो पिच भी बड़ी हाई होती है।
हाँ, बाल सिंह बहलारा जी को खासकर मैं हरियाणवी जो सॉन्ग होते हैं उन, उनकी आवाज़ में जितने आए हैं मैं काफ़ी सुनता रहता हूँ, सभी याद है मेरे हरियाणवी फ़िल्मों के गाने। तो उस टाइम पर मैं गाता था। फिर स्कूल के दौरान मेरे को गाने का मौका मिला। देशभक्ति रागनियाँ किस्से जब चलते थे स्कूल में पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी के उपलक्ष्य में, तो मेरे को मास्टर जी सहयोग करते थे, भूरा राम जी। तो जी।
ये तो रही आपकी हिस्ट्री, मैं जान रहा हूँ आपने बड़ा मुकाम हासिल किया, नाम कमाया है। आपका फेमस गीत ढोल कुआं में लटका से
जी जी गा के काफ़ी लोगों ने पसंद किया, पूरे उत्तरी भारत में ही वो सॉन्ग आज भी बज रहा है।
गा के सुनाइएगा।
वो काफ़ी मजाक में कह भी देते हैं कि के तो ढोल जगीरों दा बाजेगा या ढोल कुएं में बाजेगा ना बाकी जूत बाजेगा। <laughs> मतलब हर शादी में ये गाना बाजना ही बाजना होता है जी।
डीजे की शान है।
बिल्कुल जी, डीजे की ये गाना शान बना। तो काफ़ी गाने लोगों ने मेरे पसंद किए, बहुत सारे गाने ही चले। तो वो गाना था मेरा,
हम्म।
तेरा डोल कुएं में लटके से, तेरी पोरी पोरी मटके से, तेरा झिलमिल कर हो शरीर परे सिन उरे सिन हो लेने। ये गाना था, उसमें एक पंच लाइन थी, उसमें जो डीजे पर नाचते थे लड़के तो उसको ज़्यादा फॉलो करते थे। वो लाइन ये थी, हो तेरे सुसरे न पौआ प्या दूंगा, तेरे सुसरे न पौआ प्या दूंगा, तेरी सासू की ला दूं रम झोल उरे सिन हो लेना। ये एक पंच लाइन थी जी। उसमें खंगारा था। हमारे लोकलाज में खंगारे को एक महत्व भी देते हैं, उसके विपरीत भी इसको मान लेते हैं। खंगारे से कहीं तो लठ बात जाऊं भाई तक खंगारा करके क्यों लिख रहा बुजुर्ग।
और एक इंडिकेशन होता है कि कोई बुजुर्ग आ रहा है।
बिल्कुल जी, आप सही कह रहे हो। तो खंगारा इसमें मैंने यूज़ किया था, <laughs> जान दे, वो एक पंचलाइन बनी थी। तो वो गाना सदाबहार बना, हरियाणा की शान बना वो गाना, और काफ़ी गाने मेरे पसंद के लोग।
आप पाकिस्तानी मूवी में एक गाना चला आपकी, वो, वो कौन सी भी पिक्चर थी वो?
वो हमारे <clears throat> जी, वो तोते उड़ गए एल्बम आया था मेरा 2008 में, मेरी कंपनी से था, बाद में मैंने किसी को दे दिया था, सुपरटोन कंपनी को। तो उसमें वो गाना था, बहुत ऑल इंडिया ऑल वर्ल्ड गाना चला वो। हरियाणा का नाम पूरे भारत में रोशन किया उस गाने ने। राममेहर महला जी ने लिखा था और मैंने गाया था, संजय शर्मा जी ने उसका म्यूजिक तैयार किया था।
क्या है और बताइए गायकी।
हम्म, लाल लाल कुर्ती में गोरा सा बदन, गोरा सा बदन, पैरा में पाजेबां की होई छन छन, देख कन देख कन लुट गए हम, देख कन देख कन लुट गए हम, छोरियां के चक्करां में फंस गए हम, ये था सॉन्ग जी।
छोरिया के चक्रा में फंस गए हैं।
ये सॉन्ग था जी, आज भी चल रहा है। काफ़ी गाने हमारे जो हरियाणवी की रागनी होती थी वो घड़वा बंजू का दौर था, लेकिन उस दौर में इतने आज म्यूजिक जो सिस्टम न्यू जनरेशन को जो चाहिए था ना, वो मटका बंजू शायद स्टार्टिंग हमारे हरियाणा की वहीं से हुई थी।
हाँ, परंपरागत हमारे
अब हाँ, अब हम ज़माने के अनुसार म्यूजिक पे ढल गए तो ये अच्छा।
तो ज़माने के अनुसार म्यूजिक पे ढले जी, उस ज़माने का म्यूजिक सुनाइएगा आधुनिक प्रवेश का।
जी मैं नए वर्जन की बात कर रहा हूँ, जो काफ़ी पुराने भी थे ना, वो भी आज के दिन न्यू नए वर्जन लग रहा है।
हरियाणवी फोक जो नए वर्जन में।
हाँ जी, काफ़ी जो सिंगर आज के आए हुए हैं, जो पहले भी मेरे साथ के काफ़ी सभी ने अच्छा मुकाम हासिल किया है और हरियाणा में अब कलाकारी की गंगा बह रही है जी। कलाकारों ने बहुत योगदान दिया, सभी कलाकारों ने बहुत अच्छा।
मैं आपसे दो गाने और सुनना
सुनाऊंगा जी। एक गाना था मेरा, तेरी कोठी में बनवा दूं, तेरी कोठी में बनवा दूं रे चंडीगढ़ शहर में छोरी, तेरी कोठी में बनवा दूं रे चंडीगढ़ शहर में छोरी, तेरा एंडी टोर बना दूं रे चंडीगढ़ शहर में छोरी। ये गाना भी जी बहुत लोगों ने पसंद किया था।
आपका तो गले में यानी कि शाश्वत कंठ में आपके इतनी मेलोडी है।
गुरुजियों का आशीर्वाद है जी, अपने पल्ले ना कुछ था ना कुछ है, जो भी है वो गुरुजियों की कृपा से।
सुनाए।
एक फोक गाना था मेरा, मैंने और सीनम ने गाया था, वो लेडीज़ों को ज़्यादा पसंद किया गया वो गाना।
अच्छा, फिल्म में गया है?
नहीं, फिल्म में तो ये पाकिस्तान ने जो डॉन मूवी बनाई थी, इतना पॉपुलर हो गया था गोरा बदन कि उन्होंने उठा के फिल्म में डाल दिया सीधा ऑडियो। हाँ, डॉन मूवी के अंदर। तो आज भी पाकिस्तान में
इनका गाना फिल्म में चला और वो भी पाकिस्तानी मूवी में।
पाकिस्तान ने हमारा हरियाणवी गाना अपनी डॉन मूवी के अंदर ऑडियो डाल लिया, ओरिजिनल हमारा, और उनकी वो फिल्म बहुत ज़्यादा चली।
से सुनिएगा।
आप भी यूट्यूब पे देख सकते हैं। लेकिन एक फोक गाना था हमारा डुएट का, मैंने और सीनम कैथोलिक जी ने गाया था, लिखा हुआ मेरा था। हो तेरी भोली सूरत लगे प्यारी, सूरत पे हो मर जांगी, तेरी बुरसट का बटन बना ले, बटन कहो चिप जांगी। हो तन बोला जो मीठा प्यारा बोल, बुकल में तन ढक लूंगा रयो, कर दिया दिल तेरे नाम, दस तक कर दूंगा। ये सॉन्ग था जी।
एक लास्ट गीत, मन नहीं भर रहा है हमारे व्यूवर्स का भी और हमारा भी, आपसे सुनते ही जाए तो।
अच्छा।
अच्छा जी।
आपकी पसंदीदा गीत।
तेरी खातिर गोता मारा मन छोरी जोड़ में, होए होए तेरी खातिर गोता मारा मोड़ में। रूसी रूसी हांडे से क्यों, रूसी रूसी हांडे से क्यों फिरे मरोड़ में, तेरी खातिर गोता मारा मन छोरी जोड़ में। काफ़ी लोगों ने भजन भी गाए इस कंपोजिशन पे, और ये पुरानी कंपोजिशन थी रफ़ी साहब की।
मेरे डायरेक्टर रवि सैनी जी बोल रहे हैं कि एक गीत तो और सुन के ही फिर एंड करेंगे इसका आपसे।
क्या बात है साहब। अरे सर
एक
गाने तो काफ़ी हैं,
लास्ट बट नॉट लिस्ट.
हज़ारों सॉन्ग गा रखे हैं सर, लेकिन क्या होती है कई बार दिलचस्प कहानी हो जाती है। हाँ जी, एक मेरा अभी मेरे चैनल पे गाना चला हुआ है, बहुत ही प्यारा मिठा गाना है जो अपने समाज के ऊपर गाना है वो।
हाँ। आधुनिक प्रवेश का है।
बिल्कुल जी सर, जिसको हम अध्यात्म सॉन्ग कह सकते हैं जी।
अच्छा, इंटेलेक्चुअल है। इरशाद।
हम्म, हो रे या झूठी दुनिया झूठे यार फिर से, रे या झूठी दुनिया झूठे यार फिर से, भाई साच कहनिए पाछे रह गए नकली पार तिरे से, रे या झूठी दुनिया झूठे यार फिर से, रे या झूठी दुनिया झूठे यार फिर से।
हाय हाय।
ये था सर।
सर इसमें तो आपने पूरे के पूरे इमोशंस डाल दिए हैं।
बिल्कुल जी, बहुत अच्छा सतीश सांगवान जी का लिखा हुआ है ये, और बहुत बढ़िया तरीके से आज भी चल रहा है।
ये थे कृष्ण चौहान जी। इनको जितना सुनना सुनते जाएं तो सुनने को मन करता है और बंद करने को मन नहीं करता। लेकिन कृष्ण जी, आप जैसी जो मेलोडियस आवाज़, जो मुक्त कंठ से जो आप गाते हैं, हमारे चैनल के व्यूवर्स को इतनी अच्छी लगेगी। मन भावन आवाज़ जो आपकी है, आप हमारे चैनल पे आए और चैनल को गुलजार किया आपने, तो ये हमारे लिए एक प्रिविलेज है कि आप जैसी नामचीन हस्ती हमारे पास आई हैं।
सभी श्रोताओं का
बस इतना ही कहूँगा, अंत में चले जाते हैं आपकी महफिल से हम।
बिल्कुल जी, आप
अगर दिल घबराए तो फिर बुलाइएगा।
दोस्तों HANSI KI AWAJ sir जी का ये चैनल आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और देखते रहिए।
हम्म।
बहुत बहुत धन्यवाद। जय हरियाणा, जय हरियाणवी।
नमस्कार दोस्तों, इसी तरह हम नामचीन कलाकारों को बुलाते रहेंगे। मुस्कुराते रहिए और सुनिएगा ज़रूर चौहान साहब को, सुनने के साथ ताल्लुक़ रखते हैं। मैं मेरे रिपोर्टर रवि सैनी के साथ।